बहन जी ने जो काम किया है वो शायद भारत का कोई प्रधानमंत्री नहीं कर पाएगा।
जी। जी।
दुनिया चाहे कुछ भी कहे, लेकिन बहन जी को मैं सम्राट मानता हूँ।
जी।
बहन जी ने वो काम करके दिखाया जो शायद यहाँ पर कितने भी कितने भी मंत्री मुख्यमंत्री आए, कितने भी प्रधानमंत्री आए, कितने भी राष्ट्रपति आए,
जी।
वो काम किसी ने भी नहीं कर पाए।
चंद्रशेखर रावण कहते हैं कि बहन जी अब वो नहीं है, वो अपने घर में बैठे हैं, आशीर्वाद दें, अब उनको राजनीति करने की उम्र नहीं है, अब वो समझ समझ नहीं पाती हैं, इस तरीके से बातें बोलते हैं।
सकते हो तो आप जो है ना उनसे स्वतः ही जाके मिलिए, उनके चरणों में गिरिए।
जी। जी। हाँ।
तुम तो ये सोच रहे हो कि वो मेरे पास पैदल चल के आए, ऐसा नहीं, ये गलत है।
जी। लोग ये कहते हैं कि चंद्रशेखर अब हमें न्याय दिलाएंगे, तो क्या लगता है कि चंद्रशेखर?
जी बिल, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
जी।
चंद्रशेखर जो है ना, मैं सही बात बताऊं, चंद्रशेखर जो है ना, कुछ लोगों से, ऐसे लोगों से मैं उनकी खुल के तो नहीं बताता, बताना चाह रहा हूँ, लेकिन कुछ लोगों से ऐसा से मिला है जहाँ नोटों की गड्डियाँ मिल गई हैं।
जी। क्या बात कर रहे हैं सर?
हाँ
जी। नमस्कार, मेरा नाम है सुंदर सिंह और आप देख रहे हैं SM NEWS. हमारे साथ भंते जी हैं जो किसी नाम तारीफ के मोहताज नहीं हैं, लगातार समाज को जगाने के लिए कार्य करते रहते हैं। भंते जी, सीधा सवाल रहेगा, आपने चीवर धारण भी कर रखा है, लेकिन बताया जाता है कि आप भी राजनीति के अंदर बड़े उच्च शिखर पे कार्य कर रहे हैं और आपने चुनाव भी लड़ा है। तो सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा, कौन सी पार्टी से चुनाव लड़ा और क्या ज़रूरत आन पड़ी कि एक बुद्ध भिक्खु को चुनाव लड़ने की, बताइए।
देखिए, पहली बात तो जो है ना, मैं मान्यवर कांशीराम के साथ में हज़ार किलोमीटर मैंने गाड़ी चलाई है, साइकिल चलाई है, और मेरी रग रग में जो है ना बाबा साहब और भगवान बुद्ध और ये राजनीतिक जो एजेंडा था वो शुरू से ही था।
जी। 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 जी।
और मैं काफ़ी समय तक मतलब जो है ना मैं काम करता रहा। जब गवर्नमेंट आई हमारी तो हम अपनी गवर्नमेंट आने पर भी बड़ा,
हमारी अपनी गवर्नमेंट से क्या तात्पर्य है?
हमारी गवर्नमेंट अपनी ये है कि गवर्नमेंट जो है ना, जैसे यूपी में तात्पर्य कुछ नहीं है, लेकिन बाकी जो है ना ये हमें खुशी होती है कि हमने जो मेहनत की है, जो हमने परिश्रम किया, मान्यवर कांशीराम ने बड़ी मेहनत की और मेहनत करके हमें एक सिंगल दे दिया, जिससे कि पूरे पूरी यूपी, जो यूपी में जहाँ तक हमारी सीमा बनती है वहाँ तक हमने शासन किया।
जी। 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 जी।
ये बहुत बड़ी बात है।
जी।
दूसरी बात ये है कि अगर हमने इतना बड़ा काम करने के बाद में कुछ हमने जो काम किया, तो बहन जी को मुख्यमंत्री बनाने के बाद में, सीएम बनाने के बाद में, और बहन जी ने वो काम करके दिखाया जो शायद यहाँ पर कितने भी कितने भी मंत्री मुख्यमंत्री आए, कितने भी प्रधानमंत्री आए, कितने भी राष्ट्रपति आए,
जी। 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 जी।
वो काम किसी ने भी नहीं कर पाया।
कौन से काम की बात कर रहे हैं आप?
जो मैं, उन्होंने जो है ना बहन जी ने वहाँ पर डॉक्टर अंबेडकर यानी पार्क वो बनाया, स्मारक बनाया, वहीं पर यानी शांति उपवन बुद्ध विहार बनाया, वहीं पर रमाबाई पार्क बनाया, वहीं पे मान्यवर कांशीराम के नाम से पार्क बनाया।
जी। जी।
और तमाम हमारे जितने भी महापुरुष हैं, उन महापुरुषों पे, महापुरुषों को हम उनके चित्र लगा पाए, क्योंकि जब हमारे पे पावर थी, जब हमारे पे ताकत थी, उस ताकत को हमें नहीं भूलना चाहिए। लोग बहुत बहुत लोग कुछ भी कुछ कह दे कह देते हैं। मान्यवर ये क्या नाम है कांशीराम थे, तो उसी समय से ही मतलब जो ना सतीश मिश्रा रहा है।
जी।
सतीश मिश्रा कोई छोटी मोटी हस्ती नहीं थी, सुप्रीम कोर्ट का वकील है वो, सुप्रीम कोर्ट का वकील है।
जी। बिल्कुल।
और हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत होती है, क्योंकि तमाम दुनिया के केस चलते हैं, पार्टी में आकर और अपनी सरकार बनी हुई है, केस भी चलते हैं, सैकड़ों बात आ जाती हैं, तो उसमें इन लोगों की ज़रूरत होती है।
जी। जी। बिल्कुल।
बहन जी ने कोई ऐसा बुरा काम नहीं किया। बहन जी ने जो काम किया है वो शायद भारत का कोई प्रधानमंत्री नहीं कर पाएगा।
जी। जी। क्या बात कर रहे हैं?
बिल्कुल मैं सच्ची बात कह रहा हूँ कि भारत का कोई प्रधानमंत्री आज तक, कितने प्रधानमंत्री हुए हैं, मुझे एक बात बताइए, किसी ने चार दीवारी ऐसी खड़ी करके और अपने महापुरुषों को कहीं पे बनाया है?
जी। जी। जी।
आज तक कहीं पे भी नहीं दिखा है।
मतलब अगर सम्राट अशोक की बात करते हैं तो सम्राट अशोक के बाद पुनः कार्य कर रहा है बहन जी ने।
हाँ, बहन जी ने, बहन जी को मैं अपने आप से मैं मैं अपनी कह रहा हूँ, दुनिया चाहे कुछ भी कहे, लेकिन बहन जी को मैं सम्राट मानता हूँ।
हम्म। जी। जी। सम्राट मानते हैं, क्या बहुत बड़ी बात बोल रहे हैं भंते जी आप।
जी हाँ, मैं बहन जी को सम्राट मानता हूँ और दिल से मानता हूँ, क्योंकि मैंने चुनाव लड़ा है, चुनाव लड़ा उसमें एक कमी आई,
जी। ऐस हाँ। जी। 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 कौन सी पार्टी से चुनाव लड़े थे आप?
बहुजन समाज पार्टी से चुनाव लड़ा था जी, मेरे पे हो, और मुझे अपने ही लोगों ने धोखा दिया।
अच्छा, बीएसपी से ही लड़े थे। जी। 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 बाबा साहब भी चुनाव लड़े थे तो बाबा साहब को भी अपने लोगों ने ही धोखा दिया था।
हाँ जी, मुझे अपने लोगों ने ही धोखा दिया। अभी अब भी अब भी एक जैसे एक मरा हुआ कीड़ा, उसके अंदर कुछ जान आ जाती है और वो चलने लगता है, तो वो ये ना सोचे कि तमाम दुनिया के शेर खड़े हुए हैं। Chandrashekhar Ravan है, कल का बच्चा है। Chandrashekhar Ravan कि, कितने को क्या करेगा? राजनीति में लोगों को तमाम बातें गुलचर्रे उड़ाने के लिए, लेकिन हमारी पार्टी, ये पार्टी कोई मामूली पार्टी नहीं है,
जी। जी। कह रहे हैं लोग खत्म हो गई है।
बिल्कुल नहीं। ये जो कहने वाले हैं वो ही ख़त्म हो गए हैं।
जी।
मैं तो पार्टी ख़त्म नहीं हुई है, वो लोग ख़त्म हुए हैं।
मतलब उनकी लोगों की विचारधारा नहीं है।
विचार भी उनके विचार
लोग कहते हैं बहन जी अब मिशन मूवमेंट से भटक गई हैं, पहले जैसी राजनीति नहीं करती हैं।
नहीं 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 नहीं, मैं तो नहीं मानता।
जी जी
बहन जी बहन जी कभी भी ऐसा नहीं सोच सकती।
जी
बहन जी अपने मूवमेंट पे अड़ेंगे हैं और वो अपना काम कर रही हैं।
हाँ जी
और पार्टी पार्टी से ऐसे लोग चले गए तो पार्टी फिर कहाँ रहेगी?
जी। चंद्रशेखर रावण कहते हैं कि बहन जी अब वो नहीं है, वो अपने घर में बैठे हैं, आशीर्वाद दें, अब उनको राजनीति करने की उम्र नहीं है, अब वो समझ समझ नहीं पाती हैं, इस तरीके से बातें बोलते हैं।
तो अगर तुम्हारे अंदर कोई इतनी शक्ति है तो आप जाके उनसे मिलिए और आप उनसे आशीर्वाद लीजिए।
हम्म जी
आशीर्वाद देने के लिए कोई महापुरुष कोई भी हो, कोई मना थोड़ी कर देगा, है?
जी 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 हम्म जी
इतनी ज्ञानवान है, इतनी पढ़ी लिखी है, चार साल चार चार बारी उसने शासन किया है, चार चार बार मुख्यमंत्री बनी है, उसके मुकाबले तुम क्या हो सकती हो हो सकते हो?
जी चार चार बार मुख्यमंत्री बने। जी जी जी
तो आप जो है ना उनसे स्वतः ही जाके मिलिए, उनके चरणों में गिरिए।
जी हाँ
तुम तो ये सोच रहे हो वो मेरे पास पैदल चल के आए, ऐसा नहीं, ये गलत है।
जी। लोग ये कहते हैं कि चंद्रशेखर अब हमें न्याय दिलाएंगे, तो क्या लगता है कि चंद्रशेखर?
जी बिल, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
जी
चंद्रशेखर जो है ना, मैं सही बात बताऊं, चंद्रशेखर जो है ना, कुछ लोगों से, ऐसे लोगों से मैं उनकी खुल के तो नहीं बताता, बताना चाह रहा हूँ, लेकिन कुछ लोगों से ऐसा से मिला है जो नोटों की गड्डियाँ मिल गई हैं।
जी क्या बात कर रहे हैं सर?
हाँ
जी। जो बहन जी हैं वह पूरा पुनः वापस आ पाएंगे उत्तर प्रदेश में?
बिल्कुल आएगी, उत्तर प्रदेश में आएगी।
जी 2027 में बस सरकार बना पाएंगे?
हाँ बिल्कुल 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 2027 में बनाएगी।
जी 2027 में दोबारा बन रही है सरकार।
बिल्कुल बिल्कुल।
दिल्ली में आप धर्मवीर सिंह अशोक के भी बहुत नज़दीकी माने जाते हैं, उनसे भी आप मुलाकात करते हैं। दिल्ली में इस वक्त दिल्ली की जो जिम्मेवारी है वो धर्मवीर अशोक जी को दी हुई है। क्या कहना चाहेंगे दिल्ली की राजनीति को देखते हुए? चौदह परसेंट से बहुत कम आ गया है वोट, बिल्कुल जीरो पर ही पहुंच गया है, क्या कहेंगे?
मेहनत करेंगे, मेहनत करेंगे और मेहनत करके ही कुछ हासिल करेंगे।
जी जी हम्म जी
हालांकि मैं सही बात बताऊं, सतीश मिश्रा, वो सतीश सत चौधरी, सतीश चौधरी और भी है कुछ ऐसे में गिने गिनती में मेरे पास हैं, वो लोग काम नहीं कर रहे हैं।
चौधरी हम्म जी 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 मतलब पार्टी के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जो काम नहीं कर रहे हैं।
मैं हाँ, मैं वो सिर्फ सिक्के सिक्के पैसे के सिक्के हैं वो तोले हुए।
हाँ जी तोले हुए।
तो मैं तो जो है ना, मैं मैं चाह रहा हूँ कि बहन जी से मेरी एक बार मुलाकात हो जाए, तो मैं बहन जी को बताऊं कि इन इन लोगों ने इन इन लोगों ने जो है ना, ये धोखेबाज हैं, ये समाज को धोखा देते हैं।
जी जी जी
ऐसे लोगों से आप जो है ना, जिसको आप आपसे लोग कहते हैं कि सतीश मिश्रा, मैं कह रहा हूँ असली सतीश मिश्रा तो ये हैं।
हाँ जी
जो धोखा देने वाले, वो वो हमारा अपना आस्तीन के सांप है।
जी। मतलब आस्तीन के सांप कह रहे हैं आप। जी, जो बहुजन समाज पार्टी में बैठे हुए अपने समाज के लोग हैं, सतीश चंद्र मिश्रा नहीं है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। मेरे को मेरे को धोखा दिया।
जी।
मेरे से ये कहा कि आपको दस लाख रुपए मिलेगा और आप चुनाव लड़िए।
जी। हाँ।
मैंने कहा मुझे, मैं लालची नहीं हूँ, मुझे पैसे की ज़रूरत नहीं है, जो मेरे पास जितना पैसा होगा, मैंने कि मेरी टिकट ऐसी फ्री करो, लेकिन चुनाव में लड़के दिखा दूंगा।
हाँ। जी। हाँ। जी।
तो मैं इतने चुनाव लड़ा, लेकिन मेरे चुनाव में क्या हुआ कि चुनाव तो मैं लड़ा, लेकिन मेरे साथ छोड़ दिया सबने।
जी। जी।
हम तीन आदमी कुल थे और तीन आदमी चारों तरफ घूमते रहे।
जी।
तो इन लोगों ने धोखा दिया है।
जी। आप समझिए कि भंते जी ने चुनाव लड़ा और जिन पदाधिकारियों ने चुनाव लड़ने का बीड़ा उठाया था उन सब ने साथ छोड़ दिया भंते जी का, और वो चुनाव इस, इस कदर लड़े कि लोगों ने साथ छोड़ा, लेकिन भंते जी आखिरी मोमेंट तक भी चुनाव को लड़ते रहे। आज भी आप बसपा को समर्थन करते हैं बहन जी को?
बिल्कुल, आज भी मैं मैं समर्थन, मैं मान्यवर कांशीराम का बहुत बड़ा फॉलो कर फॉलो करता हूँ, उनके लिए दिल से मानता हूँ उन्हें।
जी। जी।
आज मैं मान्यवर कांशीराम को दिल से मानता हूँ।
जी।
पहले बाबा साहब, उसके बाद में मान्यवर कांशीराम।
जी, धन्यवाद भंते जी।
हाँ।
जिसका आपको था बेसब्री से इंतज़ार, बहुजन समाज का ऐतिहासिक कैलेंडर 2025 अब आपके बीच आ गया है। आप अपना कैलेंडर आज ही बुक करवाएं। आप मुझे मेरे नंबर पर कॉल कर सकते हैं या अपना कैलेंडर बुक कराने के लिए मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। मेरा नंबर है double nine one zero double eight double six seven zero. आप मुझे अभी कॉल करके अपना कैलेंडर बुक करा सकते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।